खबर है लखनव से जहां मुक्ती फाउंडेशन ने अपने मिशन थ्रूप के जरीए डिसेबल बच्चों को बढ़ाना शुरू किया है ये बच्चे पल्टन जोनियो और रामराम बैंग के पास के स्लम एरिया से आये हैं बताया जा रहा है कि मिशन में कुछ 40 बच्चों को लिया गया है वही मुक्ती फाउंडेशन की सच्चिव रीता सेंग ने आगे बताया इन बच्चों को अलेगन चीता पुरूर स्थेत एक स्कूल में नर्सरी क्लास के लिए तयार किया जा रहा है और इनके लिए एक स्पेशल जीरो क्लास बनाई गई है वही आपको पता दें कि मिशन धूरूर में करीब 5 से 12 साल की उमर के बच्चे पढ़ सकते हैं और ये बच्चे 6 महीने में पढ़ने के काबिल हो जाएंगे ये हमारा मुक्ति और्गनाईजिशन है जिसमें हम मिशन धूरूर के तहत उन बच्चों को पढ़ाने की मुहीम को हमने आगे बढ़ाया है जो अंडर पूर्वे बच्चे हैं जो मूल भूत सुवदाओं से बंचित हैं इन बच्चों को इनकी पहचान कराना और इनके लिए इनको एक अच्छा नागरिक बना रहा है यह हमारा देश है तो हमने यह चुकि यहाँ पे एक स्लाम एरिया है और सराउंडिंग इसके बहुत अच्छा अच्छे लोग रहते हैं लेकिन किसी भी इस सिदिमें यहां के लोगों का इनके ध्यान नहीं जाता है क्योंकि किसी भी देश का विकास सभी संभव है जब यहां का प्रत्यक नागरिक बढ़ा होगा इस वर्प को पढ़ाना सबसे कठी नुकार इसलिए क्योंकि इनके पिता ज्यादा तर मेट्रोपॉलिटर सिटी में वो लोग आते हैं जो कमाने के लिए आते हैं इनके जितने